गोरकपूर नीज में आप सभी का स्वागत है मैं उत्प रिसिती की सबसे पहले हेडलाइन गोरकपूर नीज के हेडलाइन के प्राविजेक है डक्टर राणा शॉपिटल प्राविट रेविटेट अन्ट्रामा सेंटर मुनीप के उपर फायर कर एक लाख से उपर की लूट घटना की जाच में जोटी पुलिस स्स्पी डॉक्टर सुनिल गुप्ता ने कहा जल्द होगी गृफतारी विकास के पत पर अग्रसर है गोरखपूर जिलादिकारी के विजेंस पैंडेल ने कहा जल्द नए लुप में नजर आएगा गोरखपूर हिंदु जोगानी के कई पूर प्रादिकारीयों की पुना संगठन में घर वापसी परदेश परभारी वेम विधायक डो मरिया गंज रागवेंदर परताप सिंग ने की गोच्रा गोरखपूर न्यूज के खबर का असर कोतवाली थाना छेत्र एस्थित एक लाण में हुई लाइव चोरी की घटना को संग्यान में लेते हुए एसेसपी ने मुकदमा दर्ज करने का दिया आदेश दर्ज हुआ मुकदमा गोरखपूर न्यूज ने परमुखता से दिखाई दी खबर पुरानी पेंशन व्यवस्था बहल किया जाने के लिए गर्जे राज करमचारी, शिच्छक और अधिकारी, नई अंश दाई, पेंशन योजना के खिलाब किया हडताल, खोला मुर्चा जिलादिकारी के अधिश्था में संपन हुआ शान्ती व्यवस्था और अभियोजन समीती की बैटक लंबित वादों को समय से निस्तारन के दिये निर्देश सरकिट हाउस अभगार में राज आयोग की सदस निर्मला देवी के देश्ता में संपन हुई बैठक वाजन सुनवाई मैला उत्पिणन की घटनाओ के तौरित निस्तारान की दिये निर्देश प्रदार मंतरी किसान सम्मान निदी योजना के पात्र किसान करा लें अपना रेजिस्टेशन मिलेंगे 6000 सालाना डीम निदी जानकारी पांच सुत्रिय मांग को लेकर उत्तर परदेश बार कॉंसिल के अधिवक्ता 11 फरवरी को डियम के माध्यम से पीम को प्रेशित करेंगे ग्यापमन बार कॉंसिल के सदस मदू सुनन तिर्पाटी निदी जानकारी जिलादिकारी के अधिश्टा में संपन हुई राजस परशासन हुआ कर करेटर की बैठट लक्ष के सापेश राजस की शत्परतिशत वसूली किये जाने सहित OTS के परचार परसार करने के दिया निर्देश विभिन मागों को लेकर परगतिशील समाजवादी पाल्टी लोहिया ने दिया धरना किसान आयोग के गठन और देश को कर्ज मुक्त कराने का किया मान महानगर इस सिद नगर निगम परिसर में रेली निकाल कर किया परदर्शन विविन मागों को लेकर अपर नगर मजिस्ट्रेट को सौपा गया पन आगनवाडी कर्मचारी वेम साही का एस्सेशन का अनिश्चित कालिन काम बन कलम बन हरताल रहा जारी कहा मांगे पूरी ना हुई तो लखनू करेंगी कूच और खूब खेलो खूब बड़ो शीर्शक के अंतरगत आयोजित हुआ एक दिवसी अटलीट और बालेवाल जलास्तरीय परतियों गिता विजेता खिलाडियों को पुरुसकार दे कर किया गया सम्माने अब समचार विस्तार से गौरपूर के बेलगाट थाना छेतर अंतरगत पतरहा मिश्रा में बालू ठेके के आफिस पर बुदवार को दिन में लगवाई ग्यारा बजे बगल के गाउं रापत पूर निवासी बमन मिश्रा पुत्र अरविन मिश्रा वा देवांश मिश्रा पुत्र गुड़ू मिश्रा पहुंचे और दो लाग की रंगदानी की मांग करने लगए मुनीब दोरा विरोध करने पर असलहे से फायर कर आफिस के अंदर काउंटर में रखा हुआ एक लाख छे हजार रुपया लूट कर फरार हो गया आपको बता दे कि पधरा मिश्र का बालू खनन का टेखा शिला चंद्र पतनी तेज नारायं चंद्र निवासी चिलुआ थाना गोला के नाम से है जिसका संचलन बेलगार थाना छेतर के मढ़हा निवासी पंकश शाही द्वारा किया जाता है बुद्वार को ठेके के आफिस पर इसी थाना चेतर के सोपाई घाट निवासी प्यूश सिंग पुत्र अखिलेश सिंग जो मुनीब है वसुली कल रहे थे आरोप है कि दिन में 11 बजे पवन और देवाश दोनों मोटर साइकल से आये और बालू का ठेका बंद करने के धमकी देते हुए दो लाख रंगदानी की मांग करने लगे मुनीब द्वारा विरोध करने पर एक ने फायर कर दिया और दोनों कैश काउंटर से एक लाख साथ हजार रुपे लेकर फरार हो गए गटना की सूचना पर थानादेज बेलगार सुरेश चंदर रौस यो गोला सतीश चंदर शुकला मौके पर पहुँचे और गटना के बारे में जाच में जुटे इस मामले में बालू ठेका देख रहे हैं अमरेंद्र परताब शाही की तरीर पर बेल घाट पुलिस ने पवन मिश्रा एवं देव्यांश मिश्रा के खिलाब धारा 307, 392 एवं 506 में मौकतमा दर्जिकर लिया है इस समद्ध में गोरक पुर्णी समदादा से बात करते हुए एसेसपी डॉक्टर सिनिल गुपता ने कहा कर्णी करता हुए दॉनो ऐसा भीसराए कर भ्रणी टो बसक्राइए फेरिकर अब राथी यह लोग हमने गाम हम पता करता है तो लोग आये थे बाइक से तो गेट से रंगबाजी मांग रहे थे बोले से दो लाग हमको पढ़ देका जहिए से लगदेका हम कहां से देख सकते हैं 2,00000 रुप्या उसके बास बचां लिए उसके वासे अंदर आके कंटा सठागे हमारे पर यतना प्रासा था कांटर में वहाद जीब में संब्ली के सार गोडी बाद बाहर फायरिंग किये पर चले गए कितना रुपया के है तो जी सरी एक लाब से लोड़ी हो खुप जैने अफ्लासो नीजिस त्विदध रिभाओ नवाच्छ नवाच पुरा परिवरी मोहिरा घरिए करो जाट नमासा है सब दूबाओ अंदू है ऐगा है आध्य करें इस्तिमिसर आके तो करें बबो बबाकर पाथे लोगा असे पाता हैं अगर जासे एर बेंडर आ रहें हाँ डायल हंडड़ पर अभी कुछ फुशना आई थी कि बिलगाट थानच्चेतर में किसी कोई फायर हुआ है वहाँ पर कोई जो एक बालू का काम करने वाले मुशी के पास में दो लोग गए थे और उन्होंने पैसे वैसे की बात करी और पैसे ना देने पर जो हमनोंने कुछ फायर किया और वहाँ पर रखे हुए उसके जो बिकरी के पैसे थे वो ले लिए हलागि इसमें नमजद हैं जो वहाँ के प्रवादी है जो उसने बहचाना है कि वो कौन लोग थे उसके आसपास के घाउं के लोग थे तो इसमें विदिक करवाई की जा रही मुकदमा पंजीक रत करके जल्दी उनको इरफ्तार कर लिया जाएगा गोरखपूर जनपत विकास के पत पर काफी अगरसर है जहां स्वास्त सेवाओं को लेकर गोरखपूर में एमसका निर्माण परगती पर है वहीं फटलाइजर खात कारखाना भी खात का जल्दी उतपाद करेगा गोरखपूर में आयुश्मान भारत योजना के तहट सरकारी कथा सत्तर गयर सरकारी अस्पतालों में लगभग दो लाख लोग इस योजना का लाव उठा रहे हैं इसके लवा सरकार की तमाम योजना हैं जिले में संचालित की जा रही है इस समझ में जिलादिकारी की विजेंदर पांडिया ने गोरखपूर नी समधाता से बात करते वे बताया कि एक वर्ष में लगवग 20,000 बेरोजगारों को रोजगार उपलब्द कराने का कारियक किया गया है तथा एलेक्ट्रिक सिटी, कनेक्टिविटी को भी बढ़ावा दिया गया है जल्द ही गोरखपूर एक नए लुक में नजर आएगा इस समझ में गोरखपूर नीज समधाता से बात करते वे जिलादिकारी गोरखपूर की विजेंदर पांडिया ने कहा अधिके गोरखपूर में अब देखेंगे पिछले दो साल में जो इतने सारे योजना चल रही है तक करीवन इस समय में 40,000 क्रोड का योजना यदी हो चुका है नई तो अभी तो निर्माना दीन है यहाँ जो कास्वर पे एक एक योजना में मैं बता दूँ कनेक्टिविटी के बारे में अब गोरखपूर से जो कितने शहर है आसपास शहर है जो यहाँ वारना सिले आजमगर ले यहाँ जो आपका महराज गंज ले कुछिना ले सारे जो रोड एक्सपैंशन हो रही है जो 2-lane, 4-lane में हो रही है 4-lane, 6-lane, 8-lane में कनवर्ट हो रहा है यहाँ से सीथे-सीथे बारत माला योजना में जोडने के लिए योजना भी तेजी से चल रही है इस समय में उसके साथ साथ यहां से Link Express Way जो वैसे पुरवांचल Express Way खेला जाता है उसके यहां से गोरकपूर से आजमगड का करीब 90 किलोमेटर का Access Control Express Highway वर्ल्ड क्लास में जो रूप से बनाने के लिए पूरा योजना हो गया है उसके अलावा जो यहां का रिंग रोड है कास्तुर पे जंगल कोडिया से बाहर बाहर जो शहर के जाने के लिए और जो हावर्ड बंदा का रिंग रोड है उसके अलावा जो इंटरन कितने रोड से वो सब का छोड़ी करन सोंद्री करन यह सारे चीज हो रहा है यहां किनेक्टिविटी के दिशा अब देखेंगे गोरकपुर का जो भी शहर से यहां से जाना नहीं तो किसी भी शहर से आना बहुत आसान हो गया यह तो एक डृम इख इत्री के लिंग ओं Berk और का का सundra ऌनेक्तिविटी का है कलकता और लकनो को भी शहर जोडने के लिए योजना प्रारंब हो गया है अब उसका बुकी इंकिंग अभी एक मेने के अंदर हो जाएगा यानने जो गोरकपूर से और भी जो किसी भी कोने पर आपको भारत में जाना है तो फिर आपका बस गंटा वक्त का समय लगेगा उसी टेप के कनेक्टिविटी बढ़ गया बाकी बड़े-बड़े योजना में अब गिनेंगे तो यहां देखिए पूरवान चल में सबसे बड़ा योजना एम्स है एम्स तो करीबन 2000 क्रोड का जो है तक करीबन 8 मेंने पहले से काम प्रारम वो इतने तेजी से एम हुआ है अब उमीद है इसी मेंने उसको OPDB प्रारम होने वाली है वो तो पूरवान चल का एक तरफ जो मेडिकल हब के रूप से गोरकपर उबर के आया है केवले एम्स नहीं है हम BRD का अंदर भी देखेंगे 8 सूपर स्पेशालिटी यूनिट से वो बन के तैयार है वो भी इसी मेंने से प्रारम हो जाएगा जो किस चीज के लिए बीमारी के लिए जनता लोग तरसते हैं आस तरपे जो हार्ट रिलेटेड बीमारी है किड्नी का है, कैंसर ट्रीक्मेंट है गंबीर बीमारी के लिए कहीं कहीं मरीज को एम्स जाना पड़ता है, जूर जाना पड़ता है वो समस्या कतम हो गया है साथ-साथ जो सरकार का एक बड़ा योजना है जो आईश्मान बारत का अंदर यहां गोरकपुर में 3 लाख परिवार को हम लोग अच्छा दित किये हैं उस पे आप 5 लाख तक का फाइदा जो भी परिवार किसी भी बारत में किसी भी कोने पर जा करके इलाज कर सकते हैं माले जे एम्स भी जाना है नहीं तो यहां गोरकपुरा करके जाना है उसी टाइप के इस पे अब तक हजारों संक्या में अब लोग लाबारती का हम लोग लाबनवाइद भी कराच चुके हैं उसका संक्या तो बढ़ती जा रही है और करीबन सतर आस्पतल है यहां प्रिवेट आस्पतल इस पे रुची लेते हुए सेवा भी देना प्रारम कर दिये यह स्वास्त पाइंट आफ यू में तो यह बड़ा अवल है जो एक अच्छा काम हुआ है उसके अलावा जो और अन्य फिल्ड में भी देखेंगे यहां देखेंगे रोजगार पाइंट आफ यू में हम लोग यहां जो यहां जो फेटलाइजर फैक्टरी बन रहा है तो करीबन 8 से 10,000 क्रोड का जो लागत में बन रहा है यह अभी तो जल्दी एक साल का अंदर प्रारम होने वाली है उसका गेल पाइपलाइन है वो धूर से कनेक्ट होके पाइपलाइन का लाइन भी बिच गया है वो तैयार हो गया है साथ-साथ आभी हाली में एक योजना है LPG पाइपड जो कनेक्शन है पाइपड डोमस्टिक जो सिलिंडर बराने के कनेक्शन है वो भी करीब 3000 क्रोड में प्रारम हो गया है उसका जो मानिय प्रतान मंतरी जाएंगे उसका करकरम लोग द्वारा से हम लोग दूसको योजना का प्रारम भी करेंगे यह जो कनेक्टिविटी के बरह में यान जो कास्तोर पर जो इंडस्ट्रियल बिल्ट में जो कितने बढ़ावा देना है उसी का है और साथ-साथ जो गीडा में आसपास जगह का लैंड बैंक के भी हम लोग क्रियेट कर रहे है यह इंडस्ट्रियल सम्मेलन इंवस्टर समीट में करीब दो हजार क्रोड का निवेज गोरगपूर में हुआ है अब तक उसके तो तमाम फैक्ट्रियां अपने जमीन उसको सेलेक करके अपने इंडस्ट्रिय का प्रारम भी करा चुके है यहाँ और इसके अलावा दो रोजगार मेला हम लोग की हैं अब तक 20,000 लोग का नोकरी हम लोग एक साल का अंदर दिलवाया है उसके बाद एक मैने अगले मैने भी रोजगार मेला लगाने के लिए प्रस्तावीत है उसी दिशा पे हम लोग रोजगार जो कितने लोग का भी जुरूरत है उसी साबसे हम लोग का ये डेटाबेस भी मेंटेंड़ें बाकी 30,000 लोग के भी जलदी से जलदी नोकरी हम लोग दिला देंगे उसी स्तिती पे है और बाकी योजना में भी देखेंगे जो पंशनदारक योजना है यहां तो तीन तरक का पंशन मिलता है वर्दा पंशन, विद्वा पंशन और विकलांग पंशन उस पे भी हम लोग कैम के जरिये से अब तक जो हम लोग वर्दा पंशन है तक करीबन 40,000 लोग वर्दा पंशन ले रहे हैं उसके अलावा विकलांग जन है एक जन भी 18 साल को उपर जो विकलांग जन है उनका हम लोग छोड़ा नहीं है उनको भी शामिल करते हुए प्रति मेने 500 रुपिया के दर से हम लोग उनका पंशन भी दिला है उसके अलावा विद्वा महिला है जो निराशित महिला है कजबा है वो भी चुटा हुआ है उसको हम लोग फिल्ड आफिसर के जरिये से सर्वे कराएं ताकि तो इसी मैनेत है क्याने फिरवरीत है कोई चुटा हुआ वेक्ति ये तो जाने अंजाने में उनको भी शामिल करते हुए हम लोग पुरा योजना का अच्छा दित करते हैं उ जो समय समय पर जो भी बिनन योजना है राज सरकार का केंदर सरकार का उसी का अंदर जो कितने लाबार्थी का मलोग लाबन वाइत करा सकते हुए उस साब से लाबन वाइत करा चुक है और बाकी जो अभी प्रगदी पर है गोरखपूर आप देखेंगे तो 6-7 मैने के इवन विधायक दो मरिया गंज रावगेंद परताप सिंग ने एक प्रिस्वारता कर हिंदू जवावैनी के कई पूर पतादीकारियों को पुना संगठन में वापस किये जाने की गोश्रा की इस औसर पर परदेश परवारी श्री सिंग ने कहा कि अस्थापना के समय से अगर किसी कारण से थोड़ा भटक गय थे लेकिन विचारधारा से समझाता नहीं किया उन्हें पुना वापस लिया जा रहा है वापसी हे तू पूर परदेश महामंत्री राम लच्मन पूर परदेश उपाद्देश रोन सिंग पूर परदेश मंत्री अरोड भारती पूर पूर परवारी जहांसी विभाग अर्विंद वर्मा पूर सह परवारी बस्ती विभाग शियाम ब्यारी गौड पूर जिला परवारी अजय गोविंद राओ शिशु के नाम की घोशणा हुई इस उसर पर हिंदू यावाहनी के परदेश महामंत्री इंजिनियर पीके मल ग हिंदू योहनी अपने अस्थापना काल से ही अपने हिंदूत के मुद्दे पर अपनी मूल विचारधारा के मुद्दे पर हिंदू आनी कार करता है इसमें कार करते रहे हैं विगत चुनाव में 2017 में कुछ लोग भटक के गलतीवस इधर उधर चले गए थे आज हमारे अगविंद प्रताप सिंग्जी मानि विधायक दुभरिया गज उन्होंने कुल साथ लोग की वापसी की है वो लोग जो गलती से इधर उधर लेकिन उनकी विचारधारा हिंदूत की ही रही है और चुनाव में दिखभरमित हो गए थे ऐसे लोग को उन्होंने अपने में ह दिख्षा जाहिर की थी हम लोग उन्हें वापस लिया ये जो लोग हैं जिनको हम लोग ने वापस लिया है इसमें हिंदुवायनी के पुर्व प्रदेश के महमंत्री रामलक्षवन जी और हिंदुवायनी के पुर्व प्रदेश उपाद्यक्ष स्रवन सिंग हिंदुवाय और बस्ती विभाग के सब प्रभारी शाम बिहारी गौड, संदकभी नगर जनपत के संदकशक हिंदुवाहिनी के स्रीबेद प्रकास सिंग और कुशी नगर पुरुजिले के प्रभारी अजय गुविंद राव शिशू इन सारे लोगों को हम लोगों ने आज के दिन वापस लिया है और उन्होंने पुझ महराजी में पूरी तरह से आस्था बेक्त करते हुए हिंदुवाहिनी के इस अभियान को आगे बढ़ाने का वचन दिया महानगर के कोतवाली थाना चेतर इसित एकलान में चोर तीन लाख पच्छतर हजार रुपे लेकर फरार हो गया चोरी की वारदा सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई जिसकी शिकायत के बाद भी कोतवाली पुलिस से टाल मटोल कर रही थी आपको बता थे कि से जन्मा थाना चेत के पिपरॉली निवासी सुधीर कुमार जैसवाल की भतीजी शालनी की शादी तीन फरवरी को थी बावीना रोड इस्तित एकलान में शादी करिक्रम का आयोजन हुआ एक कमरे में दुलहन के सामान संग बैग में 3,75,000 रूपे नगद रखा था रात में जब रूपे की ज़रूरत पड़ी तो पता चला कि बैग गाइब था परिवार के लोगों ने तलाश की और फिर सीसी टीवी कैमरा देखा तो एक किशोरी बैग लेकर जाती नज़र आई किशोरी के अगल बगल में एक संदिक दी हुआ भी नज़र आया सुधीर जैसवाल ने कोतवाली पुलिस को जान करी दी लेकिन कारवाही नहीं हुई उस सीसी टीवी फूटेज को गोरफपूर निउज ने परमुकता से देखाया जिसको संग्यान में लेते हुए एससपी डॉक्टर सुनील गुपता ने मुकदमा दर्ज कर कारवाही करने का आतेश दिया इस दोरान गोरफपूर निउज संदाता से विशेश बाचीत में एससपी डॉक्टर सुनील गुपता ने कहा कि इस समय शादी विवा का सीजन चल रहा है जिसमें शादी करिकरम के दोरान परिवार के लोगों को अपने सामान के साथ सत्रक्ता बरतने और सजग रहने की गुरफपूर वासियों से अपील की इसके पचात पीडिस सुधीर जैसवाल की तहरीर पर चोरी की धारा के तहट मकदमा पंजी करित किया गया है इस संबन्द में गुरफपूर नीउस संदाता से बात करते हुए लड़की के भाई पीडित किशन जैसवाल ने कहा कि आपके चैनल के जरीए सबसे पहले हमारा नीउस दिखाया गया है जिससे हम आपके अबारी है बीस मिनट के अंदर हुई चोरी में आपको गुरफपूर नीउस द्वारा मिनट टू मिनट चोरी के पहले रेकी और चोरी की घटना को अंजाम देने के बाद बाहर जाने तक की मिनट टू मिनट पेश है ये खास रिपोर्ट शाम आठ बचकर दो मिनट पर पहले लड़की लान में इंटरी करती है उसके ठीक लगवग तीस सिकंड बाद एक लड़का इंटरी करता है आठ बचकर पांच मिनट से आठ बचकर साथ मिनट तक लड़की दोरा रेकी किया जाता है उसके पस चाहित लड़की अपने साथी को बता कर वापस आठ बचकर 14 मिनट पर वापस घटना अस्तल पर आती है आठ बचकर 16 मिनट पर कमरे में घुसने के बाद बैढ़ जाती है इसी बीच कमरे के बाहर लान में उसका साथी यूवक 8 बचकर 19 मिनिट पर बाहर से देखता रहता है लड़की 8 बचकर 20 मिनिट पर सिसी टीवी कैमरे से उजहल हो जाती है 8 बचकर 22 मिनिट पर मौका देखकर बैग चुरा लेती है योजना में कामियाब होने के बाद उचल कूद करते हुए पहले लड़का फिर लड़की 8 बचकर 23 मिनिट पर 15 सिकंड के अंतराल में दोनों में गेट से बाहर होकर तीसरी आँख से गाइब हो जाते है इस समद्ध में गोरखपुनी समधाता से बात करते हुए पीडिकिशन जैसवाल और इससपी डॉक्टर सुनिल गुप्ता ने कहा गो लुप्ता गुप्ता अंतरा ने कहा गाएब होगी अंतरा ने किवाब। डिछे को फिरे गिव सब्सक्राइब करता है आवलोले सब्सक्राइब विए चार्णी को जाड़ थाड़ लग्योफ जाँ कि एफ इफ इफ दैज टाटी फटी गैज़ झाले पिर होते है विए छोंधे दिए भार्वयोंदक पिधन डबेता झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अईभ प्टांग, प đấy। आटे पॉस्टन हर वहाइं डिद सेपट केग गना हो अजने गज्मास को ने संपला है अजन ध clock hour हम्री ओडख टया, तो कि लियह है कर दो खूब कर दो गूब अग। कि बटब करें औरिंग के राद ठाद है एक जाए है जाए है जाए है इन क्या चोरी है अप्राट जिर्वाजी आप चले जाए है किशन जैस्वान नाम हमारा तीन तारीक जैसे हमारे सिष्टा कि साधी थी उसमें आड़ बजे प्रोग्राम में जो चोरी हो गई थी तो कोतवाल सामने हमारी बात नहीं सुनी थी आज हम सेश्पी सापके पास आए हैं उन्होंने हमारी बात सुनी है अफायार दर्जुगा है यह आपके चैनल से हमको बहुती सबसे पहले न्यूज दिखाया गया है इसमें बहुत आपकी क्रिपा रही है हमारी जी एक कोई मैरीज लॉन है जिसका सिस्टी वाइरल हो रहा है एक चोटी बच्ची उसमें जाकर के कुछ पैसे चुड़ा के भाग रही है ऐसा हमें जित कोई अपराद है तो उसके बारे में हम लोग करवाई करेंगे और आपके चैनल के माध्यम से मैं जंता को भी अन्रोद करूंगा चूकि शादियों का सीजन चल रहा है बहुत सारे मैरीज हॉल है सभी जी के पुलिस प्रबंद देना बहुत मुश्किल होता है अपनी सत राज करमचारी शिचक अधिकारी पुरानी पेंशन बहाली मंच के अंतरगत बुदवार को राज करमचारी ने कारियालों में तला बंदी कर हरताल किया और नगर निगम के राणी लच्मी बाई पार्क में धरना दिया राज करमचारी के मुख मांग नई अंशदाई लागू करने के लिए जम कर नारे बाजी किया हरताल में भारी संख्या में राज करमचारी अधिकारी और शिच्छक मवजूद रहे इस संब्द में गुरभ पुर्णी संदाता से बात करते वे पुरानी पेंशन बाली मंच के चेर्मेन भारतिंदु यादों ने कहा मादिन मेग सचुने एक आपशह कर जाएगध उनर और की निधी belief शला करमचारी हर में पर है हर कान पर है मुच्छा कान महीं करेगा इगर आप में दिए हमारी प्लंस अंदा हम कर दीजिए मैंने गमिश्ट राजप कर ताविष्ट जिनदा पच्छा के इक करमचारी परसेस के सेर्मेन भारतिंदु यादो बोलना हूँ बताना चाहता हूँ कि आज दियांक रामिलक्षमी भाई पार्क में छे तारिक से आगामी भारत तारिक तक महारतार हम लोग कर रहे हैं ऑज गोरकपुर ही नहीं पुरा उत्र-प्रदेशलंद है और बंदी का फिर्फ एक कारण है पुरानी पंशन बहाली हम स्कता से मांग करते हैं कि जो हमको पुरानी पंशन पहले से मिलती आ रही थी वह पुरानी पंशन हमको वापस कर दिया जाए और जो संस्द्विधायक ए कर रहे हैं शांती वेवस्ता और अभियोजन समीति की बैटक जिलादिकारी की विजेनर पाइंडेन के अधिश्ता में क्लिक्टेट सभागार में संपन हुई बैटक में एससपी डक्टर सिमिल गुपता एडियम प्रशासन चतुरबुज गुपता सहीत शास की अधिवक्ता म को समय से निस्तारीद किया जाए जिससे लोगों को सरल और सुलप नहाए मिल सके तो प्रब्री वहां से कुछ नोटिग्रेशन आया है तो वह एक एक सी नहीं को जाएंगे लोग तो काफी कोट है खाली है सब्सक्राइब इस पर आर्गोमेंट हुआ लगे नहीं हुआ अविश्व में ये खुआ है अभी नोगी जेव अव्ट अफटीन द्रेशन द्चे नहीं है तो बादेशन मेंटिक्ष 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 खाली अन्यूर्वल्ट रहगेवार टॉत ए सब्सक्राइब गादिक्न जास्ट सब्सक्राइब दमादिक्शन में जिए वार्टी बहुत पर चली थी बुछ फर देखा कि अब पर गजा से उसको मोनेटरिंग अबना था था लिष्ट तो सब पहले भी दिजा चुकिए रिसर वो अब दिये हैं कप्तान साथ के आँसर आवगी का फिसी वालक शेयर बना आवा था सोस्में दद्दस मुख़ब है, सब लोग पहले दे चुके यहां, लेकिन उसके अमल नहीं हो पारा सर, पुलिस वारा सर, लास्ट बन सर, सब सब कोटों से गया था सर, इस बार जो सर, सब पिसले मिइटिंग होता है सर, उसमें एक एक उनों ने स्वयां एक दो तीन हर कोटों का उनों इस बारा को हमने किया है, वुष लिस्ट पहले को हमने इस्ट्रक्शन दिया है कि इसको इसको फोकस करते है, और जहां भी इसमें आगर को ब्रॉप्स्रक्शन आ रही है, असलन दवाही नहीं आ रही है, आपरी शेटिंग पिस्निग इसके ही चर्चा होगी है, ठीक है तरन अपर इसकेंट अपर जोपना इसकेंट नहीं नहीं, इसमें नहीं है, जैसे इसकेंड जोट अपर 2 है, उसकेंड़ साथ महिला उत्पिर्ण की घटनाओं के तोरित निस्तारण के लिए उतर परदेश राज आयोक की सदस निर्मला दिर्वेदी के अध्यश्ता में सर्किट हाउस सभागार में समिछा बैठक एवम जन सुनुवाई का एवजिन किया गया जिसमें महिला उत्पिर्ण की घटनाओं में तोरित कारवाही सुनिक्षित किया जाने सहीद आनी बिंदवों पर चर्चा की गई बैठक में निर्मला देवी ने कहा कि प्योडिताओं को विधुक सहयता एफ आईयार दर्जिक कराने से संबंदित सहयता प्रामर्श एवम सु जोता दौराप्रकरण का निस्तारण कराया जाए राजमहिला आयोग में महिला उत्पिर्ण से संबंदित शिकायतों को टोल फिरी नमबर पर या उतरपरदेश राजमहिला आयोग तरितिय तलमानों अधिकार भवन गोमती नगर लखनों को रजिस्टर डाक से शिकायत भे निर्देश दिये इस उसर पर आपर नगर मजिस्टेट सी एम एस महिला चिकिस साले स्पी क्राइम महिला थाना प्रभारी जिला प्रोशन अधिकारी आशा जेवती केंद प्रवंदक सहित विवेन विवागों के अधिकारी मौजूद रहे इस संब्ध में गुरुक पूर्ण कैसे जब पहले हम चाहिए थे उसके बादा न्जूजी ने जब यहां किया हो फिर पौट्व नुक गई हो गई तो उसके बादा आज तक आपके पस आएंगे किस तरह के आए इस काज बाद जोटिन एसंट जब लेकर के आपने हेंडने की सिर्द्र बादे वार्ट बर्द प्रियास करते हैं कि उसका मौके पर ही निस्तारण हो और यहां पर सारे अधिकारी रहते हैं वो पूरा कॉपरेट करते हैं ताकि उनको किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े और हम चाहते हैं कि महिला थाने से ही उनके समस्याओं का समधान हो जाए अगर वा गुरगपुर के आसपास की हैं तो आज एक मैटर था एक रड़की के सामान के वापस होने का काफी दिनों सो प्रियास कर रही थी वो काफी परिशान थी तो उसको वी स्टारीक एक डेट मेली है हम सबने प्रियास किया है SP क्राइम ने भी हमारे मिला थाना देख्ष ती शालेइन सिंग्जी ने मैंने कोदी सौहम बात की है तो यह फाइनल हो होायाए कि वढ़ी मिद ना ना कि उसको महलताने इसे समान मिल जागा। इस तरह को समान है कि शाधी में मतलब मामगरा यही था कि मामला यही था DOWNू Kingdom पती ने चोरी से फिर दूसरी शाधी कर ले कけれ賭 कि इसारे इससे लोगोंस के साथ मैं कैसे हैं, जिन्हों कि जन्हों का बुद्धवारो का तीसरे बुद्धवार opioid k लगता है हम जितनी महींMr. आयोक के सदसंते हैं, वे सभी जिललों में जाती हैं जिन गारते मे जन्रुन दुनुद्धवार का परदे और न्हिंतौर से करते हैं आयो की तरफ से उनको लेटर गया हो Hol becoming हныफ है, हम वहाँ पे जाते हैं और वहाँ पे जो जनता ही रहती हैं, समस्याँ करें करते हैं कोशिछ करते हैं कि तॉन अत्रेस्तारान करते हैं, ताकि उनको दुबारा दोड़ना ना पड़े है। समाधान कर सकें ताकि वो खुश रहें, अच्छा जीवन में तित करें। क्या बाकी हो और क्यों बाकी है, क्यों नहीं इस पर कारिवाई हुई। क्यों हमारे तरफ से ही, महिला आयो के तरफ से ही लगाया गया है। तो सबसे पहले तो ये बहुत मतुपुन बात है कि वो 181 डायल करके और अपनी शिकायत वहां दर्ज करा है। विभा के कर्मचारियों से संपर कर ततकाल अपना पंजी कराड करशी विभा की वेक साइड पर कराकर योजना का लाव उठा सकते हैं। इस योजना की जानकारी देते वे जिलादिकारी के विजेंदर पंजीन ने बताया कि योजना के पात्र किसानों को 6,000 रुपे सालाना दिया जाना है जो 2,000 के 3 किष्टों में दिया जाएगा। इस समद में गोरगपुर्ण नीव से बात करते वे जिलादिकारी के विजेंदर पंजीन ने बताया। उसी के अंदर हम लोग जो डेटावेस क्रियेट कर रहे हैं मतलब कितने किसाने जनपद में उसी लोग का एकटा करके हम लोग पोटल में एक सब्ता के अंदर फीर कराने के काम प्रारम हो गया है। प्रशी विबाग आकर के संपर करें अपने नाम रिजिस्ट्री करा दें रिजिस्ट्री कराने के बाद जरूर आपका आधार का और बैंक अकॉन्ट का डीडेल देएं तकि इसी मेने अंद तक आपका काता में 500 रुपिया के दर्स से हर मेने के सब से 2000 रुपिया अभी इसी रुपया चलेगा उसके बाद साल में चार किस्त होगा तीन-टीन मेने के 2000-2000 के किस्त बेचाएगा ताग्या हम लूग एक सब्लूंग चाला कराने के प्रयास करें है यहता संब्व 28 तक करा लए कितने लोग 28 फरिवरि तक उसका नाम आ जाएगा उन लोग को लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक जाते जाते एक नजर हैडलाइन पर गोरखपूर निउस के हैडलाइन के प्राविज़ेक है डक्टर राणा हस्पिटल प्राविट एड ट्रामा सेंटर मुनीब के ऊपर फायर कर एक लाख से उपर की लूट घटना की जाच में जोटी पुलिस एसेसपी डॉक्टर सुनिल गुप्ता ने कहा जल्द होगी गृफतारी विकास के पत पर अग्रसर है गोरखपूर जिलादिकारी के विजेनल पैंडेल ने कहा जल्द नए लुक में नजर आएगा गोरखपूर हिंदु जोगानी के कई पूर परादिकारीयों की पुना संगठन में घर वापसी परदेश परभारी वेम विधायक डुमरिया गंज रागवेंदर परताप सिंग ने की गोच्रा गोरखपूर न्यूज के खबर का असर कोतवाली थाना छेतर एक लाण में हुई लाइव चोरी की घटना को संग्यान में लेते हुए एसेसपी ने मुकदमा दर्ज करने का दिया आदेश दर्ज हुआ मुकदमा गोरखपूर न्यूज ने परमुखता से दिखाई दी खबर पुरानी पेंशन व्यवस्था बहल किया जाने के लिए गर्जे राज करमचारी शिच्छक और अधिकारी नई अंश दाई पेंशन योजना के खिलाब किया हड़ताल खोला मूर्चा जिलादिकारी के अधरष्टा में संपन हुआ शान्ती वैवस्था और अभियोजन समीति की बैठक लंबित वादों को समय से निस्तारन के दिये निर्देश सरकिट हाउस अभागार में राज आयोग की सदस निर्मला देवी के देश्ता में संपन्ध हुई बैठक वाजन सुनवाई मैला उत्पिणन की घटनाओ के तौरित निस्तारान की दिये निर्देश प्रदारमंतरी किसान सम्मान निदी योजना के पातर किसान करा लें अपना रेजिस्टेशन मिलेंगे 6000 सालाना डियम निदी जानकारी पांच सुत्रियम मांग को लेकर उत्तर परदेश बार कॉंसिल के अधिवक्ता 11 फरवरी को डियम के माध्यन से पीम को प्रेशित करेंगे ग्यापमन बार कॉंसिल के सदस मदू सुनन तिर्पाटी निदी जानकारी जिलादिकारी के अधिश्टा में संपन हुई राजस परशासन हुआ कर करेतर की बैठट लक्ष के सापेश राजस की शत्परतिशत वसूली किये जाने सही ओटी एस के परचार परसार करने के दिया निर्देश विभिन मागों को लेकर परगतिशील समाजवादी पाल्टी लोहिया ने दिया धरना किसान आयोक के गठन और देश को कर्ज मुक्त कराने का किया मान महानगर इस सिद नगर निगम परिसर में रेली निकाल कर किया परदर्शन विविन मागों को लेकर अपर नगर मजिस्ट्रेट को सौपा गया पन आगनवाडी कर्मचारी वेम साही का एस्सेशन का अनिश्चित कालिन काम बन कलम बन हरताल रहा जारी कहा मांगे पूरी ना हुई तो लखनू करेंगी कूच और खूब खेलो खूब बड़ो शिर्शक के अंतरगत आयोजित हुआ एक दिवसे अटलीट और बालेवाल जलास्तरिय परतियों गिता विजेता खिलाडियों को पुरुषकार दे कर किया गया सम्माने अरकम सी ट्रेवल्स आरे खान मार्केट के निकट मदीना मजित रेती चौक आपके लिए लाए है उम्राह का खुबसूरत मौका आप घर बेटे ही उम्राह की सारी तयारिया कर सकते हैं वो भी बेहत कम खर्चों में साथ ही ट्रेवल एजेंसी की तरफ से तोफे में हर हाजी को तीन बैग और एक एहराम दिया जाएगा हम चाहे कितने भी बड़े हो जाएं कुछ तोफे हम कभी नहीं बूलते एश्प्रा 76 सालों से परंपरा विश्वास की राणा हास्पिटल प्राइवेट लिमिटेड एंड ट्रामा सेंटर मल्टी स्पेशिलिटी से विधाओं से युख आपके गुरपूश शहर में माडूलर, आईसीउ, इन आईसीउ और डालेसिस की विशेश सुईदा साथ ही हमारे यहाँ पर है जनरल फिजिशन, हड़ी रोग विशेशक, नेरो सर्जन, हिर्दे रोग विशेशक, बर्न एवं प्लास्टिक सेजरी के भी उत्तम वैवस्था हमारी सुपर स्पेशलिटी डॉक्र सोना घोष, इन फर्टिलिटी एवं टेस्ट ट्यूब बेबी सेंटर के माध्यम से, नी संतान दंपत्यों के लिए आईवी एफ, एकसी, आईईउ आई लेजर हैचिंग, ब्लास्टो सिस्ट कल्चर विधी द्वारा संतान सुख काने की उत्तम वेवस्ता, तो संपर करें, डॉक्टर राणा हास्पिटल प्राइवेट लिमिटेड एंड ट्रामा सेंटर, रेल वी एर, मेटिकल कालेज रोल, जर्गावाग औरकपूर, हेल्प लाइन नमबर साथ साथ शोनिय, छैनो शोनिय, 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 दो आई उन्मप पंड पत्सकर बत्सक्त, जर्गावाद सेंटर, टेन साथ 6. खिया, यह, और्गा भ्हागएर मेगाद लिम्ल झाल झाल रोयल लोगों की रोयल पर्शन रे रोयल चाय बात करके देखते हैं बात करनी चाहिए बात अमो बात बात ऐसी है कि एक बात करना चाहता हूं मैं तुमसे बात तो कर सकते हैं न वो अब मुझे ऐसा लगता है अमरिता की होता है हो चाहता है समझता पेटर है मैं क्यों कह रहा था हमो तुम्हें मुझे बात करनी चाहिए कभी न कभी तो बात करनी थी है नहीं टाइम आ गया है हमें बात करनी चाहिए है है ना पापा है किसे बात कर रहे हो अम्मू किसे से नहीं वो वो मेरी अम्मू अब बढ़ी हो गया ना इसलिए मैं कोई भी बात मुश्किल नहीं बस शुरू करने की देर है इस डॉर्टर्स जे लेट्स टॉक पीरियट्स पेगस निसान गोरणपूर का एक मात्र निशान डस्टन का exclusive शोरूम और वर्क्शॉप जी हां सही सुना आपने जिन गाडियों के खरीदने के लिए या सर्विसिंग के लिए आपको गोरणपूर से बाहर जाना पड़ता था अब पेगस निशान लाए हैं ये सारी सुविधाएं एक ही छट के नीचे पेगस निशान Sales Services and Spares भारत पेट्रोलियम के अपोजिट नौसर गुरणपूर हमारी तरफ से विशेस ओफर निसान डस्टन गाड़ी की खरीद पर फ्री इंसुरेंस Conditions Apply अधिवक्त अपनी मांगों को लेकर उसे पूरा नहीं किया जिसको लेकर अधिवक्त अब आंधोलन की रणनीति तयार कर चुके है ततथा मांगे पूरी नहीं होने पर आभी राजियों की राजदहनि में राजपाल को ग्यापन सोपेंगे इसके बाद भी अगर कोई कारवाही नहीं होती है तो आगे की रणिती त्यार की जाएगी गुरफूनियों से बात करते हुए बार कॉंसिल उत्तर परदेश के सदे से मधू सुदंतिर पाठी ने कहा सुतंता संग्राम के बाद और पार्लियमेंट के गठन के बाद सन 1952 के बाद ये पहली बार अधिवक्ताओं ने अपनी मांग को ले करके पूरे भारत वर्स में 11 तारीक को वहां के लोकल जो हर जिले के डियम होंगे उनको अपनी मांग पत्र देंगे और 12 तारीक को जो उधर NCR के अधिवक्ता है वो दिल्ली में राष्टपत का पत्रक देंगे और 12 तारीक को यहां से जुलूज के सकल में सारे अधिवक्ता चल करके डियम को एक और दो के बीच में पत्रक देंगे हमारी मांग यह है कि माननी स्री नरेंद्र मोदी जी परधान मंतरी होने के पूर एक मार्च सन 2014 को महात्मा गांदी मंदिर गुजरात में अधिवक्ताओं के बीच में अभासर दिये थे कि जब हम परधान मंतरी होंगे तो अधिवक्ताओं के इंटरेस्ट में काम करेंगे और उनको पेंसन देंगे उनको इस्टाइपेंट देंगे उनका जीवन भीमा कराएंगे उनको मिर्तु पर पैसा देंगे और जो अज़िवक्ता सक्षम हो जाते हैं घर पर बैठ जाते हैं 80-70 वर्स के बाद उनको पेंसन देंगे और बीमारी पर अज़िवक्ताओं को एक कि वो अपना किसी भी हस्पिटल में अपनी दवा करा सके इस बात को हमारे जो आल इंडिया बार कॉंसिल के चेर्मेन है मनन जी ने इस बात को लिख करके 22 जनौरी सन 2019 को उनको याद दिलाया कि चार वर्स बीद गया और आपने अधिवक्ताओं के बीच में ये अस्वासन दि लिए और अभी तक आपने जो बजट पास किया है उसमें अधिवक्ताओं को आपने कोई रिलीफ नहीं दिया इसको ले करके उनकी के बाद आल इंडिया बार कॉंसिल ने पूरे देश के स्टेट बार कॉंसिल का एक मिटिंग बलाया जिसमें मैं भी गया था और आल इंडि मांग को मिटिंग बलाया और दो फरवरी सन 2019 को यह प्रस्ताव पारित हुआ कि हमारी मांग 6 मांगे हैं पहली मांग है कि हर एसोसियेशन को जिले के अधिवक्ताओं को बैठने के लिए एक अच्छी बिल्डिंग बने जिसमें टाइलेट कैंटीन और ई-लाइबरेरी लाइ आधिवक्ता के मरने के बाद या जो डिसेबूल हो जाते है उनको जब वो डिसेबूल हो जाते हैं तो उनको पैसा दिया जाए अपने जीवन ये अपन करने के लिए दूसरा जो 10-5 बरस तक जो अधिवक्ता नई न्यू कमर हमारे अधिवक्ता बंदू आते हैं उनको 10,000 रुपया पर मन्त इस्टैक्पेंट दिया जाए तीसरा उनका जीवन भीमा कराया जाए चौथा उन्होंने ये मांग किया कि जो जुडिसियरी में जजेज और जुडिसियल अफसर रिटायर होते हैं तो उनको जो है अड्मिनिस्टेटिव बाडी जो है उसको कहीं कहीं फोरम में या कहीं द्यूट करती है उसके लाग को अमेंडमेंट किया जा और उसमें अधिवक्ताओं जो सुयग अधिवक्ता हैं उनको भी रखा जा यह सब मांगें लेकर के हमारी मांग को यह परधान मंत्री जी के पास हम लोगों ने भेजा राजपाल के पास भेजा और उन मांगों को अगर वो नहीं मांगे तो इक ग्यारह तारीच को पूरे देश का दिवक्ता हर जीले का दिवक्ता हर तासील का दिवक्ता अपने जीले पर आ करके और एक पुरिष्छन के रूपнемे अध्यक जी के नेतुर्त में ये डीयम से एक और दो बजे मिलेगा अपना पत्रक माननी प्रधान मंतरी राजपाल और मुख्र मंतरी को देगा डीयम के माध्यम से और बारह तारीक को अगर इस पर फिर कोई विचार नहीं हुआ तो बारह तारीक को पूरे देश की अधिवक् और जो दिल्ली के दिवक्ता हैं वो राश्पत को अपना इस देंगे उसके बार भी अगर वो हमारी मागे नहीं पूरी हुई तो पूरे देश में इसके लिए एक फिर मिटिंग करके आल इंडिया बार कॉंसिल सारे मिटिंग करके एक फिर निड़ाय लिया जाएगा कि नि इसी समंद में मैं आपको बता दूं कि तेलंगाना की जो सरकार है वो सौ करोन रुपया अधिवक्ताओं को हर एनुवल बजट में देती हैं दस करोन रुपया सालाना जो हरियाना की सरकार है वो सरकार जमीन सस्ती रेट पर लेकर के अधिवक्ताओं की कालोनी बनाने के लि इस्टेट दे सकता है तो हमारा इस्टेट क्यों नहीं दे सकता है हम तो उनसे एक मांग और है कि हमको पांच हजार करोड पांच हजार करोड रुपया ये उसमें दिया जा है हमां बजट में दिया जा और उस बजट को खर्च करने के लिए जो पांच हजार करोड आएगा हो चाहिए स्टैपेंड हो चाहिए वो उसका हो बीमारी का हो जिसमें खर्च होगा वो पैसा वो देंगे अगर वो नहीं देते हैं सरकार नहीं देते हैं तो अब अधिवक्ता सडक पर आ गया है और अपनी लड़ाई लड़ने के लिए खुश सक्चम है हम आज तक स्वतंता स संग्राम की लड़ाई लड़े हैं हमने सम्मिधान बनाया है हमने सारा एक्ट बनाया है लेकिन हम अपने लिए कभी मांग नहीं किया है यह पहली बार है जब हम अधिवक्ता सलक पर उतर करके अपनी मांग मंगता है आप बताईए इस्टेट लेबूल पर आंगन कत्री जै है कि हम भी सलक पूतरेंगे और हम भी लड़ाई लड़ने के लिए तैयार है इस बार राजस परशासन वाकर करेतर की बैठक जिलादिकारी की विजनर पाड़नें के अधिशता में कलेक्टर सभागार में संपन हुई बैठक में डियम ने निर्देश दिया कि लक्ष के पत्पत्र अवश्य दाखिल हो जाए उन्होंने बिजली विवाग के अधिकारियों को निर्देश दिया की जन्पद में सर्चास समधान योजना का व्यापक परचार परसार भी कराया जाए जिससे कि अधिक से अधिक लोगों को इसका लाब मिल सके बैठक में एडियम पर हुआ, जाने विद लेकों करने विट डिर्जी को अधिक आसु आने जा चैकर होना शुक्ति करिक अधिका व्यर्ण्रावाें शॉन्हान निकि सेतश धीन जो है आपकला वादी करें जांठ अचेस लगहां के बिसका रिजाए आप रिटेर सूची दे दो सबको चार सिती हैं कितने लगा दिया तुमारे काउंटर लग गया सब में इसमें साशन को फाइल में बेंदी की पीसो फाइल पर्मिशन दी लिए जी वहां से वाकस ले आँगा मंलाक से आपको दे दूंगा कितने रिट गई है आपका 20 इस बिस पाइल नब जे बिस रिट है न आपका अल्यों पाख नब हूंटर दो अजो या एकना अबस ब्सक्षर ने तो है और वहां कुल में लागा ये फासियर इंक बीद्पर का आपका बिलिट्बर्स कोई रिट्मेट तो नहीं है तो यह करके बताएं और आपकर बारे में कोई जानकारी है आप लोकर कितने कितने प्रेट नहीं है अगरों का चट्बंधी में कितने है तो सब येपसाइट पर हम्दा प्लोग चाहिए किज़र परकतिशीर समाजवादी पार्टी लोहिया के राष्टी अध्यच दिपक मिश्रा के नेतरुत में पुदवार को नगर निगम के रानी लचमी बाई पार्क में विविन बागों को लेकर एक दिवस्य धरना दिया दिपक मिश्रा ने कहा कि किसान आयों के गठन किया जाए जिससे किसान फसल का लागत मूल या निकाल स प्रगति छील समाजवादी पाल्टी लोहिया बौदिक सभा के राष्टी अध्यच दिपक कुमार मिश्रा ने कहा दिपक मुश्रा प्रेक्सील समाजवादी पाल्टी की बौदिक सभा कर आश्चेद्यक्ष देखे हमारी मांग यह है कि किसान आयोग का गठन हो ताकि किसान अपने जो लागत है उसको निकाल सके और देश को कर्जा मुत बनाया जाए कर्जे से पूरी देश का कराह रही है और तोर अभियात में गोरफपूर में देखा एक परिवार पूरा कर्ज के नाते अत्मधा को विबस हो गया उसके परिवार को नौकरी दिया जाए कली हमारा सिस्टम अंदल जाए प्रकासी के अगवाई में उनसे मिला था और पूरे देश की जो हर्थवे वस्ता डाली डाली है कैसा बाग का माली है अब प्रक्षिल समाजवादी पार्टी का कारवान निकल चुका है और इन साभी समस्याओं को लेकर आज हमारा सिस्टम अंदल यहाँ पर धरना देने के लिए उपस्तित हुआ है और एक बात और इसपस्ट है अब प्रक्षिल समाजवा पार्टी का होगा वो डक्टर राम नौलोया के सपनों का होगा अस्वाक उल्ला खान और राम पसाद दिस्मिल की साजा विरासत का होगा महानगरे सिद नगर नेगम परिसर में बुद्वार को संयुक्त समीदा कर्मी वे रोजगार महागार बंदन के बैनर तले विविन विवागों के समीदा कर्मी ने रैली निकाल का परदर्शन करते वे जिला अधिकारी कारियाले पहुंचे जहां जम कर नारे बाजी की इस दोना समीदा कर्मचारियों ने अपर नगर मैजिस्टेट को ग्यापन सपा और अपने विविन बागों से उनको आउगत कराया इस समद्ध में गौरफ पुर्णी समीदा कर्मी जनहित संगर्श मोर्चा उतर परदेश के परदेश अध्यस मिर्तुन जय पांडे ने कहा इस संगर्श पांडे ना संगर्श Pom आउश है परने विविन बागों सैंगर्श तर पिरोच नगर मोर्चा उतर पांडे । जन्ट जन्दवाज leнитовор पांडे आइ संगर्श हो गौर्ट ौमडाकर उतर इस समीदा कर्मी उतर इस संगर्शमीदा कर्मी आदेर आऊटा जुट हो करके आज नगर निगम पार्ट से रैली निकाल करके आपको ग्यापन देना चाहते हैं तो कि सग्दे बाकी है और योजना भी समाथ हो चुकी है जुट है कर्मी आउटोर्चिंग महागर बंदन करके आज़े आज़ निकाल करके आज़ाज अबसांगा सम्विदा कर्मी जनिस संगर्समोर्चा के बाइनर तले आज हम समस्त सम्मिदा कर्मी पूरे प्रदेश में हर जिले मुख्याले पर यहां तक की अन्य राज्यों में भी हम लोग अंदोलन कर रहे हैं और हमारी मांग है सरकार से कि जल्द से जल्द हमारी सभी मांगों को मान लिया जाए आज हमारी को मान जखता में जो बैठक लखनों में होने वाली है जिसमें समस्त सम्मिदा कर्मिव के भविशे के बारे में विचार किया जाएगा हम मांग करते हैं आपके चैनल के माध्यम से कि उस संभीजा कर्मियों की बैठग में सिच चाप्रे रखा भी नाम जोड़ा जाए और हमारे भी भविश्टी का द्यान रखा जाए जै संभीजा कर्मिय जै महागट बंदन मांदे सहित अपिनी विविन मागों को लेकर आगानवाडी कर्मचारी साहिका एससेशन का काम बंद कलंबं हरताल नगर निगम के रानी लच्मी भाई पार्क में बुदवार को भी जारी रहा हरताल में भारी संक्या में आगानवाडी साहिका एससेशन के जिला संयुक्त मंतर संगीता आरया ने कहा कि बजट पास होने के बाद बड़े मांदे का राजग्या जारी नहीं हुआ है जिसके लिए पूरे पर देश में आगनवारी साही का ध्रना दे रही है अगर हमारी मांगे पूरी नहीं होती है तो 10 तारीक के बाद लखनों के लिए कूछ करेंगे इस सम समीतारिया में आहनबारी करम चारी सायका एस्टौसीन की जिला संयूत मंत्री हूँ हमारा आहनबारी करमचा एस्टौसीयि का अमिस्टौ प?" काम्न कलंबन हरताल है और ये हर्ताल तब तक चलेगा जब तक हमारे बड़े वे मांदे का जियो जारी नहीं करते क्योंकि साथ जुनकों उन्होंने जो वारता हमारे संगटन के साथ किया था उसमें उन्हेंने साफ साफ कहा था कि वो हमारा मांदे दुगना से धायगुना तक करेंगे और उसका बजट भी पास हो गया, मगर आज तक उसका जियो जारी नहीं किया, हमारी बहने आज यहां धरने पर बैठी हैं, और यह धरना पूरे परदेश में चल रहा है, और 10 तारिक तक हर जिले में होगा, उसके बाद 11 तारिक से हम लकषारी उत्तर परदेश के आगनबारी जिले पर प्रदर्शन कर रही हैं हरीश ने पुरुषकार दे कर समानित किया, इस वसर पर मंडल के किलना अधिकारी, एक के पांडे, उप किलना अधिकारी, दिलीप कुमार, महंदर गुपता, सहीद, विभिन, खेलों के परशिचक और खेलाडी मौजूद रहे, इस समद्ध में गोरफ़ निउस साधाता से बात करते वे एथलीट के परशिचक दिलीप कुमार और उतर परदेश हाकी संग के उपादे धीरस सिंग ने कहा इस परवे पड़ती है, एथ ने, बिटा है, पक्सा तो ना रहा है, पक्सा तो ना रहा है, रियससे का तो हम बड़े लूगे बद्धा, अनगर, अधु पूफदा, अधु, अनगर, आखेलो, जो नगर, विदू, आखेलो, जो नगर, आउग, वाउदे लो, इस अधू, इसको बढ़ा है कि अइज नियुजी के लिए अगे इस प्ली पैगी इस प्ली पैगी इस प्ली पैगी की खुर्याँ वादट पैगी सब्सक्षी प्ली प्ली कि यह रहे हैं और तुम भी इनको सेगंड प्लेस मिला है जुसरे भी यहता है कि वालक बार्ट रविक मिस्ट्रा कि विशाज साहली दुटी कुमी त्यादेल को आट सुम्टन मनिश निशाद दुटी आसीश गिरी पंद्रह सुम्टी सेलेश कुमार्ट कृति है लंबे कुख लेशंगार पथम अका सुटाजची अमिद पाथवान शिची जाला मिकार शादी आधंग ये जाध़ाद भाथवाद्टी पुस्का सानी पुस्की चुटी पिरिया शिंगौतम कुछी आरकी सिर्थी दोड़ गयाओ इस्तमानी को चो पर अप्थान आए जोती शानी प्रतियोक्ता का आयोजन यहां छेत्री घडांगन में किया गया जिसमें एथलेटिक्स और वालीबाल के खिलाडियों ने अपने स्कूल के माध्यम से इसमें प्रतिभाग किया यह निश्चित तोर पे ही गैसा आयोजन है जो लड़कों को मूल रूप से निचले अस्तर से ले जा करके एक उचाई तक ले जाने का प्रयास है औ और जिन्होंने अस्थान पाया है और जो बच्चे इसमें अस्थान नहीं पाये वे भी निश्चित तोर पे अगले साल संगरश के माध्यम से खूब खेलो के इस आयोजन में जो सहयोग यहां के अधिकारियों का रहा है निश्चित तोर पे सराहनिय है और हम आशा करते हैं कि इसके माध्यम से खेल को एक नई दिशा और दशा मिलेगी जाते आते एक नजर हेडलाइन पर गोरखपूर नियूज के हेडलाइन के प्रावजेक है एस्परा गोरखपूर न्यूस के साह पराजेक है डॉक्टर राणा हस्पिटल प्राइवेट लिवेटेट एंट रामा सेंटर मुनीब के उपर फायर कर एक लाग से उपर की लूट घटना की जांच में जोटी पुलिस एसेसपी डॉक्टर सुनिल गुप्तन ने कहा जल्द होगी गृफ्तारी विकास के पत पर अग्रसर है गोरखपूर जिलादिकारी के विजेन पाइंडेल ने कहा जल्द नए लुक में नजर आएगा गोरखपूर हिंदु जोगानी के कई पूर परादिकारीयों की पुना संगठन में घर वापसी परदेश परभारी वेम विधायक डुमरिया गंज रागवेंदर परताप सिंग ने की गोच्रा गोरखपूर न्यूज के खबर का असर कोतवाली थाना छेत्र एस्सित एक लाण में हुई लाइव चोरी की घटना को संग्यान में लेते हुए एसेसपी ने मुकदमा दर्ज करने का दिया आदेश दर्ज हुआ मुकदमा गोरखपूर न्यूज ने परमुखता से दिखाई दी खबर पुरानी पेंशन व्यवस्ता बहल किया जाने के लिए गर्जे राज करमचारी, शिच्छक और अधिकारी, नई अंश दाई, पेंशन योजना के खिलाब किया हडताल, खोला मूर्चा जिलादिकारी के अधिश्ता में संपन हुआ शान्ती व्यवस्ता और अभियोजन समीती की बैटक, लंबित वादों को समय से निस्तारन के दिये निर्देश सरकिट हाउस अभगार में राज आयोग की सदस निर्मला देवी के देश्ता में संपन हुई बैठक वाजन सुनवाई मैला उत्पिनन की घटनाओ के तौरित निस्तारान की दिये निर्देश प्रदार मंतरी किसान सम्मान निदी योजना के पात्र किसान करा लें अपना रेजिस्टेशन मिलेंगे 6000 सालाना डियम निदी जानकारी पांच सुत्रिय मांग को लेकर उत्तर परदेश बार कॉंसिल के अधिवक्ता 11 फरवरी को डियम के माध्यम से पीम को प्रेशित करेंगे ग्यापमन बार कॉंसिल के सदस मदू सुनन तिर्पाटी निदी जानकारी जिलादिकारी के अधिश्टा में संपन हुई राजस परशासन हुआ कर करेतर की बैठट लक्ष के सापेश राजस की शत्परतिशत वसूली किये जाने सही ओटी एस के परचार परसार करने के दिया निर्देश विभिन मागों को लेकर परगतिशील समाजवादी पाल्टी लोहिया ने दिया धरना किसान आयोक के गठन और देश को कर्ज मुक्त कराने का किया मान महानगर इस सिद नगर निगम परिसर में रेली निकाल कर किया परदर्शन विविन मागों को लेकर अपर नगर मजिस्ट्रेट को सौपा गया पन आगनवाडी कर्मचारी वेम साही का एस्सेशन का अनिश्चित कालिन काम बन कलम बन हर्ताल रहा जारी कहा मांगे पूरी ना हुई तो लखनू करेंगी कूच और खूब खेलो खूब बड़ो शीर्शक के अंतरगत आयोजित हुआ एक दिवसी एटलीट और बालेवाल जिलास्तरिय परतियों गिता विजेता खिलाडियों को पुरुसकार दे कर किया गया सम्माने अब आप मुझे अजाज़त दीजे नमस्कार